राधे राधे एवरीवन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे अक्षय तृतीया की संपूर्ण पूजन सामग्री की लिस्ट। 10 मई 2024 को अक्षय तृतीया दोस्तों आने वाली है। आइए एक एक करके सभी सामग्रियों के नाम जानते हैं। हमें चाहिए होगा आटा, हल्दी, गंगा जल, कलश मिट्टी का या फिर पीतल का दोस्तों, सिंदूर चाहिए होगा, गोपी चंदन चाहिए होगा, आम का पल्लव चाहिए होगा, चावल चाहिए होगा, नारियल चाहिए होगा हमें, घी, दीपक, धूप बत्ती चाहिए होगी, गेंदे के फूल हमें चढ़ाने के लिए चाहिए और कमल के फूल भी हमें चढ़ाने के लिए चाहिए होंगे। चावल की खीर आपको भोग में चढ़ानी है। उसके बाद हमें चाहिए होगा पंचामृत दोस्तों। आइए दोस्तों, अब जानते हैं अक्षय तृतीया की सरल पूजन विधि क्या है। अक्षय तृतीया के दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कामों से निपटकर अपने घर को स्वच्छ एवं साफ कर लें। उसके बाद स्नान करके साफ कपड़े पहनें। इस दिन आप पीले रंग के कपड़े पहन सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास पीले रंग के वस्त्र नहीं है तो किसी भी रंग के कपड़े आप पहन सकते हैं। घर को साफ करने के बाद पूरे घर में गंगा जल में हल्दी मिलाकर छिड़काव करें। उसके बाद आपको अपने घर के मंदिर में रंगोली और हल्दी आटे से चौक बनानी है। चौक बनाने के बाद उस मिट्टी या फिर पीतल की कलश को आपको स्थापित करना है। उसके बाद कलश में जल भरना है तथा उसके ऊपर आम का पच्च पल्लव रखें। साथ ही एक कटोरी में चावल भरकर रखें और उस पर नारियल में कलावा लपेट कर रखें। साथ ही भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी की तस्वीर स्थापित करें। उसके बाद गंगा जल से भगवान की तस्वीर को साफ करें। तस्वीर साफ करने के बाद माँ लक्ष्मी को सिंदूर और भगवान विष्णु को गोपी चंदन का तिलक लगाएं। उसके बाद भगवान के सामने घी का दीपक जलाएं। उसके बाद भगवान विष्णु जी को पीले फूलों की माला अर्पित करें और फूल भी चढ़ाएं। साथ ही माँ लक्ष्मी को कमल के फूल अर्पित करें। उसके बाद भगवान के सामने धूप जलाएं और पूजन करें। भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी जी के लिए मीठे का भोग बनाएं, जैसे मखाने या चावल की खीर का भोग आप लगा सकते हैं। आप पंचामृत का भी भोग लगा सकते हैं दोस्तों। उसके बाद भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी की भाव के साथ आरती करें और पूजन में जो भी गलती हुई हो उसके लिए क्षमा मांगें दोस्तों। यदि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Radhe Radhe everyone and comment box में मुझे राधे राधे जरूर बोलिएगा।